आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे और साथ में बेल आइकन घंटी भी दबाएं।
हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे रबारी समाज के वीर नेग राईका। जैसलमेर के भाटी हमेशा राईकाओं कौम के पराक्रम व देश प्रेम के कर्जदार रहे। वीर रत्नाजी राईका पराक्रम की जिसकी वजह से भाटियों ने जैसलमेर के शाही दाग को राईका नाम दिया। ऐसे ही एक और वीर पुरुष जिन्होंने भाटी वंश के सिराग को अपनी बुद्धिमत्ता से दुश्मनों से बचाया था। समाज के एक ऐसे वीर शिरोमणि सूरवीर का परिचय लिखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, जिसने भाटी राज रावल सिंह देवराज के प्राणों की रक्षा तथा भाटी राज के सिराग को बचाने के लिए अद्भुत साहस और बुद्धिमानी का परिचय दिया। हमारी आने वाली पीढ़ियां तथा भाटी खानदान इस वीर शिरोमणि को सदियों तक याद करेगा, जिसका नाम इतिहास में पन्ना धाय तथा दुर्गादास से कम सामान्य नहीं है। सन आठ सौ इकतालीस आठ सौ बावन ईस्वी ग्यारह वर्ष उजड़े हुए रहने के पश्चात इन आठ सौ बावन ईस्वी में देवराज ने देरावर में अपनी राजधानी स्थापित की और सत्रह वर्ष की अल्प आयु में ही इस छोटे से भाटी राज्य के युवा शासक बने। इन ग्यारह वर्षों में भाटियों का अपना कोई राज्य या शासक नहीं था, वह अन्य जातियों की कृपा पर रहते थे। जुगराज विजय राव सुडाला के भटिंडा के किले में मारे जाने के पश्चात भाटियों की मारकाट हुई। व्यग्रता का लाभ उठाकर युवराज देवराज की धाय उन्हें छिपाकर गुप्त रूप से किले से सुरक्षित बाहर निकाला लाई। पंडित हरिदत्त गोविंद व्यास एवं मांगीलाल मयंक के अनुसार राजभक्त और विश्वसनीय धाय ने युवराज को रात में नेग आल राईका को सौंप दिया। वह उन्हें बिना नाक की ऊँटनी पर बैठाकर भटिंडा से रातों रात ले निकला। नेग आल राईका युवराज को फलोदी के पास देवायत पुरोहित के घर पर सुरक्षित छोड़कर तनोट पहुंचा। वहां उसने सुरक्षा कारणों से युवराज की माता को तनोट छोड़कर अपने पीहर जाने का परामर्श दिया। वह विचार पूर्व परामर्श के अनुसार अपने साथ मेघाडंबर सत्र अन्य राजकीय चिन्ह गजनी का लकड़ी का तख्त आदि नारायण की पूजनीय मूर्ति लेकर जांघे पीहर चली गई। रात्रि में भाटियों की मारकाट से निपटकर वराहों ने युवराज देवराज की सुध ली। उन्हें इनके शिविर और जनमानस में ढूंढा, वहाँ नहीं पाया और साथ ही नेग राईका आल और उनकी ऊँटनी जाड़ी के लापता होने से उन्हें किसी षड्यंत्र की आशंका हुई। जाडिक ने भटिंडा से दक्षिण की ओर जाते हुए पत्थर चिन्ह देखकर उन्हें विश्वास हो गया कि युवराज को भाटियों भाटियों का एक पराक्रमी सैनिक नेग राईका ले निकला है। राजकुमार सकुशल अपने मामा के यहाँ जांग गांव में रहते थे। सांगा रबारी ने युवराज देवराज को फिर आसजी नामक रबारी को दिया था। ऐसा स्पेस नैन्सी ख्यात पुस्तक में लिखा है। आगे चलकर यही युवराज भाटी वंश के प्रसिद्ध रावल सिंह देवराज कहलाए और उन्होंने उन्होंने गुरु सेवा बारह वर्ष तक की और गुरु ने खुश होकर उन्हें रावल सिंह देवराज की उपाधि से विभूषित किया। जैसलमेर में आज भी रावल देवराज का भाटियों के इतिहास में बहुत मान सम्मान के साथ याद किया जाता है। रावल देवराज के जीवन को सुरक्षा प्रदान करने तथा भाटी वंश को जिंदा रखने के लिए नेग राईका नाम इतिहास में अमर रहेगा। इस पर पूरे राईका समाज को गौरव है। जय हो सूरवीर नेग राईका।